घुटने दर्द की समस्या आजकल बहुत बढ़ गई है। लेटेस्ट रिसर्च में आया है कि हर 100 में से 65 अडल्ट्स घुटने दर्द की कंप्लेंट कर रहे हैं, घुटनों के दर्द से जूझ रहे हैं। मल्टीपल कारण हो सकते हैं, obesity, bad posture, injury, torn ligament, overuse of knee muscles, lack of rest और not warming up before exercising. देखिए, आपके घुटनों में दर्द का कारण कोई भी हो, but you can't ignore your knee pain. आप अपने घुटनों के दर्द को इग्नोर नहीं कर सकते। Rest and icing can work, but this is not the solution. आपको अपने घुटनों को हील करने के लिए नी स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस करनी पड़ेंगी। नमस्कार, मैं doctor Sonia Pathak, founder of Nirankari Yoga centre, आपके ही यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत करती हूँ। आपके घुटने बोन्स, कार्टिलेज, ligaments और फ्लूइड द्वारा सपोर्ट किए जाते हैं, इसलिए घुटनों को हील करने के लिए बहुत जरूरी हो जाता है कि आपके थाइस के आगे वाले मसल्स यानी क्वाड्रिसेप्स और थाइस के पीछे वाले मसल्स यानी हैमस्ट्रिंग मसल्स और आपके काफ मसल्स यानी आपकी पिंडलियां, इन पर काम किया जाए, इनको स्ट्रेंथन किया जाए। इस वीडियो में मैं आपके लिए इन्हीं मसल्स को स्ट्रेंथन करने के लिए एक्सरसाइज लेकर आ रही हूं। इन एक्सरसाइजेस को करके आपका पूरा लोअर लिम्ब स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, जिससे आपके घुटने बहुत जल्दी पेन से फ्री हो जाएंगे, बहुत जल्दी आपके घुटने हील हो जाएंगे। और अगर आप इन एक्सरसाइजेस का नियमित अभ्यास करते हैं तो आप बहुत बड़े सर्जरी से भी बच सकते हैं। अगर आपके घुटनों की सर्जरी भी होने वाली है किसी भी कारण से, वो भी आप बच सकते हो। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, क्योंकि इन एक्सरसाइजेस को करने के लिए एंगल्स का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। सो इस वीडियो को ध्यान से देखिए। अपने नीज को स्ट्रेंथन करने के लिए आपने सबसे पहले इस एक्सरसाइज में कुशन जरूर रखना है चेयर पे, और इस प्रकार से रखिए कुशन जो आपके बिल्कुल चेयर के एज पे, एज से भी थोड़ा सा बाहर कर दे, ताकि ये बिल्कुल आपके घुटनों के नीचे आए और बिल्कुल ग्रिप कर ले। आपके घुटनों को नीचे से कुशन जो है बिल्कुल ग्रिप कर ले, बिल्कुल अपनी कमर को सीधा करके बैठना है आपने और आपके पैर जो हैं वो पूरी तरह से ज़मीन पर लगे रहें, इस बात का आप विशेष ध्यान करें। अब आपने इसके साथ स्टॉल का भी इस्तेमाल करना है। एक दुपट्टा पकड़ लेना है और दुपट्टे के दोनों एज को आपने अपने दोनों हाथों पर लपेट लेना है और दुपट्टे को आपने बिल्कुल अपने पैर के सेंटर में ग्रिप कराना है। अब बिल्कुल अपनी टांग अंदर की तरफ खींचते हुए, एड़ी बाहर, पंजा अंदर खींचते हुए, कुशन को दबाते हुए आपने टांग को सीधा कर देना है। परफेक्ट, बिल्कुल टांग सीधी। 10 काउंट तक आपने स्टे करना है। इसके बाद रिलैक्स कीजिए और फिर आपने टांग को ऊपर कर देना है। बिल्कुल पैर को अंदर खींचते हुए, एड़ी बाहर, पंजा अंदर। ये आपकी दो फोर्स का इस्तेमाल होना चाहिए। एक घुटने से कुशन को प्रेस करना है और दूसरा दुपट्टे से आपने पैर को अंदर की तरफ पूरी तरह से प्रेस करना है। फिर से रिलीज कीजिए, then again up, बिल्कुल टांग सीधी। 3 बार हम इस एक्सरसाइज को अटेम्प्ट करेंगे 10-10 काउंट पे, then relax. चलिए अब आप सेम एक्सरसाइज दूसरे टांग पे करेंगे। चलिए अपने पैर को फंसा दीजिए, दूसरा पैर बिल्कुल जमीन पे सीधा रख दें। अब बिल्कुल घुटने से कुशन को दबाते हुए अपने एड़ी को बाहर की तरफ, पंजे को अंदर की तरफ खींचते हुए। परफेक्ट, बहुत अच्छे। बस 10 काउंट ही स्टे करना है। चलिए और 3 बार, एक ही बार में आपने 3 टाइम ये एक्सरसाइज करनी है। 10 काउंट स्टे, शाबाश, relax. Now again last attempt, up. इससे आपके घुटनों में मोबिलिटी बढ़ेगी, आपके क्वाड्रिसेप्स, हैमस्ट्रिंग मसल्स और आपके काफ मसल्स पूरी तरह से स्ट्रेच हो जाएंगे, जान आ जाएगी आपकी टांग में। अब आप सांस छोड़ते हुए रिलैक्स करें, दुपट्टा हटा दें। नेक्स्ट एक्सरसाइज में आपने एक और कुशन का इस्तेमाल करना है। इसको हमने फोल्ड कर लेना है और बिल्कुल दोनों घुटनों के बीच में रख देना है। दोनों पैर आपके ज़मीन पर सटे रहेंगे, कमर सीधी। अब आपने अपने दोनों घुटनों से कुशन को अंदर की तरफ दबाना है, 10 काउंट तक दबाए रखना है, फिर ढीला छोड़ दें। परफेक्ट, एक बार और कुशन को दबा दें। परफेक्ट, बिल्कुल सही।
बहुत ही बढ़िया। कम से कम भी हमने 3 बार अटेम्प्ट करना है। इसी एक्सरसाइज में आपने दुपट्टे का भी इस्तेमाल करना है। जल्दी से आप स्टॉल पकड़ लें और स्टॉल के दोनों सिरों को अपने दोनों हाथों में लपेट लें। अब आपने दोनों पैरों के सेंटर में उसी प्रकार से दुपट्टे को ग्रिप करना है जैसे हमने पहले एक एक पैर में किया था। अब सेंटर से आपने कुशन को दबाना है और दोनों पंजों को दुपट्टे से खींच दीजिए आगे की तरफ, दोनों टांगे बिल्कुल सीधी। यहां पर आप दो फोर्स को इस्तेमाल, दो फोर्सेस लगा रहे हैं, दो फोर्सेस का प्रयोग कर रहे हैं। एक दोनों घुटनों से अंदर की तरफ और दूसरा आप दुपट्टे से अपने पूरे काफ्स को खींचते हुए, एड़ियों को खींचते हुए पंजों को अंदर की तरफ कर रहे हैं। रिलैक्स, 10 काउंट, शाबाश। बस फिर आ जाइए ऊपर। यस, इसको भी आपने 3 बार अटेम्प्ट करना है। ध्यान से देखिए इस एक्सरसाइज को। दोनों घुटने बीच से आपका कुशन प्रेस कर रहे हैं। ये भी 3 बार ही आपने अटेम्प्ट करनी है। बहुत अच्छे, बिल्कुल लेग सीधी, दोनों घुटने बीच में से कुशन को प्रेस कर रहे हैं और दुपट्टे से आप दोनों पंजे अंदर की तरफ एड़ी खींचते हुए। परफेक्ट, शांत। इस एक्सरसाइज में आपने उसी स्थान पे खड़े हो जाना है। अपना चेहरा चेयर की तरफ कर दीजिए। कुशन को फोल्ड करते हुए आपने बिल्कुल दोनों घुटनों के बीच में रखना है। अच्छे से ग्रिप कर लीजिए, दोनों घुटनों में कुशन को अच्छे से ग्रिप कर लीजिए। दोनों हाथ चेयर के हैंडल्स पर जमा लीजिए, अच्छे से चेयर को पकड़ लीजिए। अब आपने इसी पोजीशन में अपने पंजों को, यस, अपने पंजों के ऊपर पूरा बॉडी वेट डालते हुए ऊपर, और फिर आपने एड़ियों के ऊपर पूरा बॉडी वेट डालते हुए एड़ पंजे ऊपर। शाबाश, इसी गति में चलते रहिए। Ankle up and then toes up. कम से कम भी आपने 15 to 20 time इस एक्सरसाइज को रिपीट करना है। दोनों घुटनों से कुशन को दबाए रखते हुए आपने ये एक्सरसाइज करनी है। आपके नीज में स्ट्रेंथन यानी जान आ जाएगी, पूरे काफ्स आपके मजबूत हो जाएंगे और हमारे काफ्स को सेकंड हार्ट कहा जाता है हमारी बॉडी का।
ब्लड फ्लो बढ़ जाएगा हमारे नीज में, हमारे काफ्स में, हमारे हैमस्ट्रिंग्स मसल्स में भी जान आ जाएगी, हमारे पूरे लोअर लिम्ब में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाएगा, जान आ जाएगी। 15 से 20 बार आपने इस एक्सरसाइज को इसी प्रकार से अटेम्प्ट करना है और ध्यान रहे कि दोनों घुटनों में कुशन के ऊपर दबाव बना रहे। अब आप शांत हो जाएंगे और बड़े ही आराम से बैठ जाएंगे। रिलैक्स। इस एक्सरसाइज में आपने दुपट्टे को फोल्ड करके अपनी दोनों एड़ियों के नीचे रख देना है, पंजे ऊपर की तरफ ही रहेंगे। अब कुशन को पकड़ के फोल्ड करके आपने अपने घुटनों के बीच में फंसा देना है। दोनों घुटनों का फोर्स उसी समय शुरू हो जाएगा कुशन को प्रेस करने में। दोनों हाथ पीछे रख दीजिए सपोर्ट के लिए, पंजे ऊपर। अब एड़ी को रगड़ते हुए टांगे सीधी, बेंड, स्ट्रेट बेंड। कुशन को दोनों घुटने ग्रिप करके रखेंगे और दोनों टांगे आपने इसी प्रकार से बेंड स्ट्रेट करनी है। ध्यान रहे पंजा अंदर की तरफ हो, आपकी एड़ियां बिल्कुल दुपट्टे के ऊपर, ताकि आप स्लाइड कर पाएं, इसीलिए दुपट्टे को नीचे रखा गया है। बहुत बढ़िया, परफेक्ट। ये कम से कम भी आपने 15 से 20 बार इस एक्सरसाइज को अटेम्प्ट करना है। बहुत बढ़िया। अब आप शांत हो जाएंगे, आराम से कुशन को निकाल दें, दुपट्टे को भी निकाल दें और आराम से बैठ जाएंगे। घुटनों को जितना स्ट्रेंथन एक्सरसाइज करना ज़रूरी, उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है घुटनों को रिलैक्स करना। आप दोनों घुटनों को बेंड करते हुए, दोनों पैर ज़मीन पे लगाते हुए, कम से कम भी दोनों पैरों में आपने 2.5 फुट का फासला देना है। दोनों हाथ पीछे रखते हुए ऑपोजिट घुटना एड़ी को टच करेगा। यस, करते जाइए, इससे आपके घुटने रिलैक्स हो जाएंगे। अगर किसी भी मसल में किसी भी प्रकार की टेंशन आई होगी तो वो रिलीज हो जाएगी। कम से कम भी 15 से 20 बार आपने इस एक्सरसाइज को अटेम्प्ट करना है। ये एक्सरसाइज रिलैक्सेशन के लिए है। 15 से 20 बार बहुत ज़रूरी है ये एक्सरसाइज करना घुटनों के मसल्स को रिलैक्स करने के लिए।
अब आप आराम से दोनों टांगें सीधी कर लें। मसल्स को रिलैक्स करना बहुत ज़रूरी। सबसे पहले आप अपने क्वाड्रिसेप्स मसल्स को रिलैक्स करेंगी। बहुत बढ़िया। अपनी हथेलियों से अंदर से बाहर की ओर दोनों हाथों से, इसी प्रकार से दूसरे टांग पे भी। परफेक्ट, बहुत बढ़िया। कम से कम भी 8 से 10 बार आपने इस प्रकार से अपने मसल्स को रिलैक्स करना है। इसके पश्चात आपने अपनी दोनों हथेलियों को घुटनों पर रख देना है और अपनी चपनी, घुटनों के ऊपर की चपनी यानी पटेला को क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज आपने अच्छे से घुमाना है हथेलियों से। ये रिलैक्स हो जाएंगे आपके घुटने। अब आप अपने दोनों हाथ पीछे रख दीजिए सपोर्ट के लिए और दोनों टांगों को आपने अपने ज़मीन पर, फ्लोर पर बाउंस करना है। कम से कम भी 20 to 40 time आपने बाउंस ज़रूर करना है अपनी टांगों को फ्लोर पे। वहीं पर आपने रिलैक्स हो जाना है। Slightly chin up, just deep breathe, breathe in, breathe out. मुझे पूरा यकीन है कि आपको ये एक्सरसाइजेस समझ में आ गई होंगी, स्पेशली इनका एंगल। इन एक्सरसाइजेस का डेली अभ्यास कीजिए, सच में आप घुटने दर्द से बच जाएंगे। और हाँ, जिनको घुटनों के दर्द के मेजर इश्यूज हैं और जिन लोगों को डॉक्टर ने सर्जरी का कह दिया है, आप ये एक्सरसाइजेस रेगुलर कीजिए, आप सर्जरी से बच जाएंगे। योग can do miracle. कृपया इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए ताकि सभी लोग घुटनों के दर्द से बच जाएं। और लाइक कीजिए इस वीडियो को और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।